स्वागत है आप सभी का हम सबके YouTube channel learning with Sumit में। इस चैनल पे हम लोग engineering mechanics पढ़ रहे हैं, जिसमें टॉपिक चल रहा है theory of torsion, जो हमारे engineering mechanics यूनिट फाइव का थर्ड चैप्टर है। इसके पहले हम लोगों ने pure bending ऑफ बीम का चैप्टर कंप्लीट कर लिया है और जो प्रीवियस लेक्चर था उसमें हम लोगों ने torsional equation डिराइव किया था, torsional equation डिराइव किया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रहा हूं, वहां से आप पहले उस वीडियो को देखिए, उसके बाद इस प्रॉब्लम को आप समझिएगा, तभी ये वीडियो आपके समझ में आएगा। यहाँ पे हमारे सामने क्या है, एक न्यूमेरिकल है। आज से हम लोग theory of torsion के न्यूमेरिकल स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे जो प्रॉब्लम है इसमें कह रहा है the average torque transmitted by a shaft is 2255 newton metre, the maximum torque is 146% of average torque. If the allowable shear stress in the shaft material is 45 Newton per mm square, determine the suitable diameter of the shaft. तो मैंने यहाँ पे एक shaft बनाया है जिसका diameter मैंने मान लिया कैपिटल डी है। इस shaft का diameter मान लिया क्या है, कैपिटल डी। हमें ये diameter फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि क्वेश्चन में हमें क्या-क्या गिवन है, क्या-क्या हमें गिवन है। तो यहाँ पे इस प्रॉब्लम में जो गिवन है, हमें इसमें एवरेज torque दिया गया है, यानी average torque A V J T average ये दिया हुआ है 2255 newton metre, 2255 newton metre. और जो मैक्सिमम torque है T maximum, maximum torque is 146% of T average. ऐसा रिलेशन हमें इस प्रॉब्लम में दिया गया है। और आगे दिया गया है shaft मटेरियल का shear stress, shear stress in the shaft material is 45, यानी shear stresse टाउ मैक्स है, जो अलाउबल shear stresse होता है यही मैक्सिमम shear stresse है। ये गिवन है 45 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो इसको अगर हम पर मीटर स्क्वायर में चेंज करेंगे तो इसको लिख सकते हैं 45 into ten to the power six newton per metre square. आप जानते हो नीचे एम एम स्क्वायर है, इसको जब हम लोग मीटर में चेंज करेंगे तो one M M is equal to ten to the power minus three metre, और जब ten to the power minus three का स्क्वायर कर देंगे तो ten to the power minus six आएगा, ऊपर लेके आएंगे ten to the power six newton per metre square हो जाएगा। यूनिट कन्वर्जन यहाँ पे कर लिया, ऐसा इसलिए क्योंकि जो torque दिया हुआ है ये न्यूटन मीटर है, यहाँ मीटर है और यहाँ एम एम स्क्वायर था, तो दोनों यूनिट सेम होनी चाहिए, तो इसको भी क्या किया, मीटर स्क्वायर में चेंज कर लिया। हमें फाइंड करना है डायमीटर, आप सूटेबल डायमीटर, यानी हमें फाइंड करना है डी कितना होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, जो कल torsional equation हम लोगों ने डिराइव किया था वहाँ से हम जानते हैं we know the relation T by J equal to tau by R. यहाँ पे जब हम टाउ मैक्सिमम लेंगे तो हमारा रेडियस जो होगा वो मैक्सिमम होगा। Where R is the radius and J is the polar modulus, J is the polar modulus, T is torque and tau is maximum shear stress. This tau is maximum shear stresse. तो इस रिलेशन को यूज करके हम लोग क्या करेंगे, इसका diameter फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे हमें चाहिए टी मैक्स। यहाँ इस फार्मूले में जो टी है ये क्या है, मैक्सिमम torque है, जबकि क्वेश्चन में हमें क्या गिवन है, एवरेज torque. तो पहले मैं टी मैक्स फाइंड कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे therefore we can write T max यानी मैक्सिमम torque. तो 146% है, यानी 146 बाई 100 इंटू टी एवरेज। तो टी एवरेज हमें गिवन है 2255। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा टी मैक्सिमम। तो ये आ जाएगा 3292.3 न्यूटन मीटर, ये आ गया। और जो हमारा जे है, J is polar modulus and polar modulus is pi d power four by thirty two for circular section. आप जानते हो diameter पूछा है, हमारा shaft कैसा है, सर्कुलर है, इसका क्रॉस सेक्शन कैसा है, सर्कुलर। तो यहाँ पे जो पोलर मॉडुलस जे होता है ये होता है सर्कल के लिए pi d to the power four by thirty two and R radius, radius equal to क्या होता है, डी बाई टू होता है। और shear stresse हमें पता है, तो यहाँ पे सभी वैल्यूज को पुट कर देते हैं। तो टी हमारा आएगा three two nine two point three upon pi d power four by thirty two is equal to tau max forty five into ten power six upon R is D by two, D by two. इसको और सिंप्लीफाई करते हैं तो ये थर्टी टू ऊपर जाएगा, हम इसको लिख सकते हैं और three two nine two point three into thirty two divided by pi d power four is equal forty five into ten power six into two, ये टू ऊपर जाएगा और अपॉन डी। तो यहाँ से एक डी से एक डी कैंसिल होगा, एक डी क्यूब बचेगा। तो यहाँ से हम लोग डी क्यूब फाइंड करते हैं। तो डी क्यूब इक्वल टू, यहाँ से डी क्यूब इक्वल टू आ जाएगा हमारा, अ, three two nine two point three into thirty two into thirty two upon Upon pi into forty five into ten power six into two, pi into forty five into ten power six into two. तो यहाँ से हमें डी क्यूब मिलेगा। या फिर हम क्या करेंगे, डी फाइंड करेंगे, तो और डी इक्वल टू, तो D equal to cube root of, cube root of this term three two nine two point three into thirty two, thirty two divided by, divided by pi into forty five into ten power six into two. तो यहाँ से ये इसको हम लोग, अ, सिंप्लीफाई कर लेंगे तो हमें जो डी मिल रहा है zero point zero seven one nine metre, zero point zero seven one nine metre. या फिर हम इसको लिख सकते हैं और D equal to, uh, seventy one point nine M M, अगर हम इसको एम एम में, तो अप्रॉक्सीमेटली सेवेंटी टू एम एम हमारा diameter होगा। तो ये आंसर आ गया। तो this is the suitable diameter for this circular shaft. तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, उम्मीद करता हूँ ये आपके समझ में आया होगा। लेकिन इसके लिए आपको प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखना पड़ेगा, क्योंकि ये रिलेशन हम लोगों ने, अ, प्रीवियस वीडियो में torsional equation जब फाइंड किया था तो वहाँ पे T by J equal to tau by R and T by J equal to G theta by L, दो रिलेशन हम लोगों ने फाइंड किया था। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे जो भी नए वीडियोज़ बनाता हूँ वो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.